कि यह मेरा पास एक रेलमी कांण रियलमी यूओन है इसमें प्राप्य। की यह आठोब्लम बंद हो जा रहा है तो इस में चार्ज रहता है फिर भी आटोमेटर बंद लि mois देقول ऑन का दे रहा हूं उसे दे रहा हूं इसमें क्या दिक्कत है कितने परसंट पर बंद हो जा रहा है तो देखिए कि दिखे बंद हो गया है जैसे हम कुछ में करते हैं कुछ भी अगर जैसे यूज करते हैं तो तुरंति बंद हो जा रहा है तो अभी मैं चार्ज लगा के दिखाऊंगा इसमें कितना परसेंट चार्जिंग है यह फिर भी बंद हो जा रहा है तो देखिए भी मैं चार्ज लगा दिया हूं केबल लगा दिया हूं चार्जर केबल तो अभी देखते हैं कितना परसेंट चार्जिंग है इसमें देखिए तो यह बहुत साथ यह प्रॉब्लम बहुत सारे मॉडल में आता है यह कोई कंपनी में भी कंपनी वाले मॉडल में भी आता है जिसे वीबो पो माई सभी मॉडल में दिक्कत आता है इस तरह का कर दे रहा हूं देखिए जैसे मैं कुछ यूज करते हैं इसमें तो यह तुरंद बंद हो जाता है कि देखिए बंद हो गया है अब फिर से चार्ज लगा के दिखा दे रहा हूं कि देखिए यह तिरान पर पर्शन चार्जिंग सो करता है इसमें फिर भी बंद हो जा रहा है तो इसे बताऊंगा इसमें क्या करना है बहुत आसान तरीका है इसे ठीक करने का कि यह असान से ठीक हो जाता है और शलता है अच्छे से बहुत सारे मॉडल में यह दिक्कत आता है यह सभी मॉडल में यह दिक्कत आता है जाया तर यह रेडमी नोटेट में आता है दिक्कत यह तो देख लेना सेम ही मैथड से सही हो जाता है यह सारे फोन इस तरह का जो दिक्कत आता है यही मैथड यूज करना पड़ेगा सभी फोन में तो यह बैटरी खराब नहीं होता है हम अगर remember your decision कर देंगे तब भी चलेगा लेकिन यह रिपेर होघाता अच्छания से चलता तो देंखीत में के के फ्योज रेजिस्टर लगा होता है है मैं एक फूझ रिस्टर लगा होता है उसे विक कि छोज्टर खराब हो जाता है तभी निकता आता है यह अब संदी फोन के बैटरी में लगा होता है कोई भी मॉडल हो जैसे बीवो पो इम आई कि रियल मी कोई भी मॉडल हो जो सभी में ये फ्यूज लगा होता है जो कंपनी का बैटरी रहता है उसमें फ्यूज लगा होता है ये फ्यूज का दिक्कत आ जाता है तो देखिए फ्यूज में टिप लगा होता है कि कहीं शॉट ना हो तो इस टिप को काट लेना है उसके बाद में इस फ्यूज को निकाल कर देखिए फ्यूज है बलेकर होता है उसमें के यल, पी, क्यू लिखा रहता है, तो देख लेना, यह सभी बैटरी में रहता है, कमपनी के सभी बैटरी में रहता है, तो इसे रिमूब कर देना है, रिमूब करने के बाद इसे जंपर कर देना है, अगर आपके पास कोई पुराना बैटरी है, तो उससे भी निकाल क कोई घबनानी की ज़रूद नहीं है कि कोई और दिक्कत आ जाएगा नहीं कोई दिक्कत नहीं आएगा अच्छे चलेगा तो इसे मैं रिबूब कर दिया हूं है और उसके बाद जंपर कर दे रहा है अगर आपके पास पुराणा बैट्रिया तो निकाल कर लगा सकते हैं इसमीं अगर नहीं है तो शॉर्ट कर देना है तो मैं सॉट कर दे रहा हो दोनों पिन को कि यह अच्छे से चलता है कोई दिक्कत नहीं आता है कभी कि ऐसा होता है कि जब हम काल करते हैं तो भी यह बंद हो जाता है या कभी कोई सॉंग सुमते हैं तो भी बंद हो जाता है ऐसा भी दिक्कत आता है और चार्ज रहेगा 50% 80% फिर भी बंद हो जाता है तो यही कोई भी मॉडल है कोई भी कंपनी का फोन जैसे भी वह माई कोई भी कंपनी करें फोन तो सेम मेथ्ट उसकते हैं तो सही हो जाएगा तो मैं इसे जमपर कर दिया हूँ देखिये फ्यूज रखा हुआ तो मेरे पास ट्यफ है तो ट्यफ लगा देना उसमें ताकि कहीं शॉट न यह तो मैं फ्योज निकार राकर कर दिया हूं यह कम्पनी का बैटी रहा था खराब नहीं अचल्दी यह अगर चैन्ज्ज भी कर देंगे बैटी तो भी सच सही हो जाएगा क्योंकि बैटी की फ्यूज से दिक्कत होता है तो आप कुछ नहीं करवाना है यह सिर्फ फ्यूज को रिमोब करके सौट कर देना है तब यह सही हो जाएगा आपकर कंपनी का बैटीज भी रहेगा अच्छे से चलेगा कोई दिक्कत नहीं आएगा तो अभी मैं इसे ओन कर रहा हूं यह अब चलेगा अच्छे से कोई दिक्कत नहीं आएगा इसमें पहले दो तीन सिकन्ड में बंद हो जा रहा था जैसे कुछ यूश कर रहे थे कुछ भी दबाने के पाद इसे बंद हो जा रहा था तो अभी मैं देखता हूं देखिए अब अभी नहीं बंद होगा अभी अच्छे चलेगा कोई दिक्कत नहीं आएगा जैसे पहले बैक अब दे रहा था वैसे बैक अब देगा और अच्छे चलेगा बंद भी नहीं होगा देखी अच्छे चल ला है कोई दिक्कत नहीं आ रहा है दो से तीन सिगंड में पहले बंद हो जा रहा था तो अभी मैं फ्यूज को निकाल कर जंपर कर दिया हूं तो अच्छा यह सही चलने लगा है कोई भी मॉडल है आपके पास तो सेम मैथड यूज कर सकते हैं यह सारे मॉडल पर वर्क करता है मैथड यह हंड़ेट परसेंट वर्किंग मैथड है आपको बैटे चंज करनी कोई जरूर्वत नहीं है देखिए अच्छे चल ला है इसे ट्राइज जरूर कर लेना उसके बाब एक कमेंट कर देना कि हुआ की नहीं हुआ यह हंड़ेट परसेंट वर्किंग है यह मैथड अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना